रामदेव ने कहा ओबीसी की ऐसी की तैसी। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से बाबा रामदेव की एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है, उसमें वो भांग के नशे में उन्होंने कहा है, मैं खुद को अग्निहोत्री ब्राह्मण मानता हूं और ओबीसी की ऐसी की तैसी। तमाम चीज़ें इसमें नज़र आ रही हैं। उन्होंने उन्होंने ये भांग के नशे में बोल तो दिया है, फिर उसके बाद खुद के बचाव के लिए बोल रहे हैं कि ओबीसी नहीं, मैं तो ओवैसी कह रहा था। वो कह रहे हैं कि मेरा मूल गोत्र है ब्रह्म गोत्र, वेदी ब्रह्मा, वेदी ब्राह्मण, द्विवेदी ब्राह्मण, त्रिवेदी ब्राह्मण और चतुर्वेदी ब्राह्मण, चारों देवों को मैंने पढ़ा है और चारों ब्राह्मण मैं हूँ। इस तरीके की टिप्पणी नजर आ रही है। और साथ ही साथ अगर मीडिया मीडिया ने उनसे सवाल करा तो कह रहे हैं कि ओबीसी की ऐसी की तैसी, फिर अपने बचाव के लिए कह रहे हैं कि मैं ओबीसी नहीं ओवैसी कह रहा था। तमाम चीज़ें ये नज़र आ रही हैं। एक पतंजलि का ब्रांड एम्बेसडर जो बाबा रामदेव हैं, वो इस तरीके की विवादित टिप्पणी करते हैं ओबीसी समाज के लिए और फिर अपने बचाव के लिए कह देते हैं कि मैं ओबीसी नहीं ओवैसी कह रहा था। इस तरह के भगवा पहने बाबा जो है इस तरह की टिप्पणी तो कर देते हैं और फिर अपने बचाव के लिए खुद को बता देते हैं कि मैं अग्निहोत्री ब्राह्मण हूं और मैं ओवैसी कह रहा था, ओबीसी नहीं। आप खुद सोचिए वो वीडियो देख के कि उस वीडियो में साफ-साफ पता चल रहा है कि वो कह रहे हैं कि ओबीसी की ऐसी की तैसी। तमाम चीज़ें ये नज़र आती हैं। फिर अगर सोचो उन्होंने ऐसा कहा है कि ओबीसी की ऐसी की तैसी, तो कितना धर्म के नाम पर कितना जहर भरा होगा उनके मन में ओबीसी के लिए कि वो कह रहे हैं ओबीसी की ऐसी की तैसी। ओबीसी समाज के प्रति इतना जहर है उनके मन में कि वे अब खुलकर सामने आने लग गया है और खुले मंचों से इस तरीके के इस तरीके की विवादित टिप्पणी करी जा रही है, इस तरीके का शब्द उपयोग करा जा रहा है और अब खुद के बचाव के लिए इस तरीके की चीजें बोल रहे हैं। तमाम ऐसी चीजें नजर आती है। उसके बाद एक और जो है रामभद्राचार्य, वो खुले मन से दलितों के लिए इस तरह की टिप्पणी कर रहे हैं। पहले रामभद्राचार्य, उसके बाद अब खुद बाबा रामदेव इसमें शामिल हो चुके हैं और अपने बचाव के लिए तमाम चीजें नजर आ रही हैं। जो रामभद्राचार्य हैं वो देख नहीं सकते हैं, दृष्टिहीन है, दृष्टि ही नहीं है उनके लिए और इस तरीके के दलितों के लिए तमाम चीजें बोल रहे हैं। उसके बाद अब बाबा रामदेव ट्रोल करे जा रहे हैं, कह रहे हैं और तमाम चीजें जो हैशटैग जो है वो ट्रेंड कर रहे हैं कि जो बाबा रामदेव है उनको माफी मांगनी चाहिए, बॉयकॉट बाबा रामदेव, बॉयकॉट पतंजलि, इस तरह की तमाम चीजें नजर आ रही हैं कि एक ब्रांड एम्बेसडर पतंजलि का इस तरीके की विवादित टिप्पणी करता है। सोचिए, धर्म की आड़ में लोगों को टारगेट कर रहे हैं। जब ये फंस जाते हैं तो मुसलमानों को आगे कर देते हैं कि मैं ओबीसी नहीं बोल रहा था। कि सोचिए, मुसलमानों को आगे करने से अगर कोई भी दंगा भड़काना हो या सांप्रदायिक दंगे भड़काने हो तो मुसलमानों का मुद्दा ले आइए, अपने आप ही सब चीजें आपको सामने देखने को मिल जाएंगी। तमाम चीज़ें ये नज़र आती रहती हैं कि मुसलमानों को टारगेट कर दिया जाता है धर्म की आड़ में, और अगर मुसलमान इसका खुल के विरोध करें या सड़कों पे नजर आएंगे तो उनको आतंकवादी घोषित कर दिया जाएगा। तो मतलब अब एक मुसलमान खुल के विरोध भी नहीं कर सकता है। और अगर ऐसी चीज़ें कहें तो ये धर्म की आड़ में जो बाबा रामदेव हैं ऐसी चीज़ें बोल जाते हैं, लेकिन जो सरकार है, भाजपा सरकार, जो सत्ता पे बैठी सरकार है, वो इनके खिलाफ कोई भी एक्शन लेती है। खुले मन से इस तरीके की विवादित टिप्पणी देना कहाँ तक सही है? किस तरीके से बहुजनों को टारगेट करना, ओबीसी समाज को टारगेट करना, शेड्यूल कास्ट को टारगेट करना, और उसके बाद जो सरकार है कोई एक्शन नहीं ले रही है, और उसके बाद अपनी सफाई में बोल देना कि नहीं मैं तो कुछ और ही बोल रहा था, ओबीसी नहीं ओवैसी बोल रहा था। और ये भी कहा जा रहा है कि भांग के नशे में ये बाबा रामदेव ने ऐसी विवादित टिप्पणी कही है कि ओबीसी की ऐसी की तैसी, और जब भांग का नशा टूटा तो कह रहे हैं कि मैं ओबीसी नहीं ओवैसी बोल रहा था। ये आपको तमाम जो वीडियो है ये सोशल मीडिया पे नजर आ जाएगी। वो खुद ऐसे खुले मंच से बोल रहे हैं, जब मीडिया सवाल करती है तो कह रहे हैं कि नहीं मैं तो कुछ और ही बोल रहा था। उसके बाद रामभद्राचार्य जी देख लीजिए, उसके बाद तमाम लोगों की प्रतिक्रियाएं आई हैं, हम आपको पढ़ के बता देते हैं। इस पे दिलीप मंडल लिखते हैं, ओबीसी युवाओं को बाबा रामदेव से प्रेरणा लेते हुए बड़ी संख्या में बिजनेस में उतरना चाहिए। वही पैसा है, बाबा ने कठिन स्थान पर रास्ता बनाकर दिखाया है। एक अहीर के लिए बिजनेस में सफल होना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल रहा होगा। सैकड़ों अजगर उनको निगलने के लिए बैठे होंगे। बाबा की बकवास भूल जाइए, उनकी बातों से नहीं जीवन से प्रेरणा लीजिए, उनकी कामयाबी से सीखिए। वे आज हजारों लोगों को नौकरी देते हैं, हजार करोड़ का बिजनेस है उनका, हजार करोड़ का बिजनेस। किस तरीके की चीजें दिलीप मंडल भी बोल रहे हैं उनको आप देख ही सकते हैं। उसके बाद रामभद्राचार्य पे भी उन्होंने एक ट्वीट करा था कि रामभद्राचार्य का कहना है कि आदमी इस जन्म में पूर्व जन्मों का फल भोगता है, मैं तो नहीं मानता, पर जो मानते हैं उनके सवाल है कि पूर्व जन्मों में रामभद्राचार्य ने कौन से कुकर्म किए थे कि ईश्वर ने उन्हें दृष्टिहीन बना दिया, शरीर के बेडौल कर दिया और बीमारियों का घर बना दिया, ऊपर से पूरे समाज की ताड़ना झेलनी पड़ी। लेकिन पूर्व जन्म में विश्वास नहीं करता, जो करते हैं वह बताएं। मैं तो सदगुरु कबीर महाराज को मानता हूं जिन्होंने कहा है बहुरी नहीं आवना, यानी जो है सही सब सही निपटना है, दोबारा नहीं आना है। इस पे लाइव हिंदुस्तान लिखता है, ओबीसी वाले ऐसी तैसी कराएं पर बाबा रामदेव की सफाई बोले ओबीसी नहीं ओवैसी कहा था। तमाम चीज़ें और भी प्रतिक्रियाएं नजर आ रही हैं। कुछ अंबेडकरवादी लिखते हैं, अरे भाई साहब ये तो पलटी मार गया, ओबीसी को ओवैसी पर ले गया, अब कोई पूछे इसमें ओवैसी कहाँ से आया, हद है कुछ भी। मतलब पहले ओबीसी को टारगेट कर देना, मुसलमानों को टारगेट कर देना और उसके बाद अपने बचाव के लिए ओवैसी बोल देना।
उसके बाद इस पे द न्यूज़ वीक लिखता है, योग गुरु योग ऋषि रामदेव ने किया ओबीसी का अपमान। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में रामदेव कह रहे हैं, मैं अग्निहोत्री ब्राह्मण हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि बाबा आप तो ओबीसी हो, ओबीसी अपनी ऐसी तैसी कराए। इसके बाद हैशटैग बाबा रामदेव मा, माफी मांगो ट्रेंड कर रहा है। इस पर आपकी क्या राय है? इस पे एक और ट्वीट आता है कि इतनी जल्दी तो गिरगिट भी रंग नहीं बदले जितना जल्दी रामदेव बाबा उर्फ रामकृष्ण यादव ने अपना बयान बदल दिया। बाबा रामदेव जो खुद को योग गुरु बताते हैं, पतंजलि के ब्रांड एम्बेसडर है, और तो और जो खुद को अग्निहोत्री ब्राह्मण बताते हैं, उसके बाद ब्राह्मण बताने वाला ये व्यक्ति खुद को खुद जब विवादित टिप्पणी देता है एक बहुजन समाज के लिए, ओबीसी समाज के लिए, मुसलमान समाज के लिए, तो ये कहाँ तक सही है? आप ब्राह्मण हो ठीक है, पर इस तरीके की विवादित टिप्पणी देना ये चीज़ गलत तरीके से नजर आती है, क्योंकि मुसलमानों को सीधा टारगेट किया जा रहा है और अगर मुसलमान टारगेट होंगे और वो खुल के विरोध करेंगे तो उनको आतंकवादी घोषित कर दिया जाएगा कि अब मुसलमान खुद खुल के विरोध भी नहीं कर सकते हैं। आपकी इस पे क्या राय है कि रामदेव ने जो भी ये चीज़ें बोली हैं, अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।